नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री के रूप में झारखंड की पहली पसंद बाबूलाल, दूसरे नंबर पर Hemant Soren. झारखंड में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इन चुनावों से पहले झारखंड विधानसभा चुनावों का पहला ओपिनियन पोल सामने आया है। इस ओपिनियन पोल में झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री Hemant Soren दूसरे नंबर पर आए हैं। बता दें, भाजपा के एक पूर्व मुख्यमंत्री झारखंड के लोगों की पहली पसंद बनकर सामने आए हैं। ओपिनियन पोल में चार नेताओं का नाम दिया गया था, जिसमें भाजपा के एक पूर्व मुख्यमंत्री को सबसे ज़्यादा लोगों ने झारखंड के सीएम के रूप में पसंद किया है। झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में सबसे ज़्यादा लोगों ने पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी को पसंद किया है। उन्हें कुल तैंतालीस प्रतिशत लोगों ने अपनी पहली पसंद बताई है। बता दें, टाइम्स now नव भारत के ओपिनियन पोल के अनुसार इस दौड़ में वर्तमान मुख्यमंत्री Hemant Soren पिछड़ गए हैं और दूसरे नंबर पर आए हैं। Hemant Soren को कुल बत्तीस प्रतिशत लोगों ने पहली पसंद बताया है। इस लिस्ट में चंपाई सोरेन और अर्जुन मुंडा का भी नाम शामिल है। अर्जुन मुंडा को नौ प्रतिशत जबकि चंपाई सोरेन को पाँच प्रतिशत लोगों ने सीएम के रूप में पहली पसंद बताया है। हवलदार चौहान के आश्रित को नौकरी। मुख्यमंत्री Hemant Soren से उनके आवासीय कार्यालय में शनिवार को हजारीबाग जिला बल में मृत हवलदार चौहान हेम्ब्रम के परिजनों ने मुलाकात की है। मुख्यमंत्री ने परिजनों के प्रति गहरी संवेदना प्रकट करते हुए विश्वास दिलाया है कि उन्हें हर हाल में न्याय मिलेगा। उन्होंने हवलदार चौहान हेम्ब्रम के परिवार में एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने की घोषणा की है। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा है कि कर्तव्य के दौरान मृत्यु होने पर राज्य सरकार आश्रित परिजनों को लगभग एक पॉइंट दो नौ करोड़ रुपए देगी। उन्होंने कहा है कि जल्द ही अनुकंपा के आधार पर वर्ग तीन अथवा चार में नियुक्ति हेतु प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। वहीं असम के मुख्यमंत्री और भाजपा विधानसभा चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी चौहान हेम्ब्रम के गिरिडीह के बेगा बांध स्थित घर उनके परिजनों से मिलने पहुंचे हैं। पारा शिक्षक 25 अगस्त से आंदोलन पर। झारखंड सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा ने मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री के नाम खुला पत्र लिखकर वार्ता का खेल बंद करने की मांग की है। मोर्चा ने स्पष्ट किया है कि 24 अगस्त तक सरकार मांगों को पूरा करे, नहीं तो 25 अगस्त को सभी जिला मुख्यालयों में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। वहीं 27 अगस्त से मुख्यमंत्री आवास के समक्ष पारा शिक्षक अनिश्चितकालीन प्रदर्शन करेंगे। मोर्चा ने वेतनमान के समतुल्य मानदेय सहित विभिन्न मांगों की पूर्ति 24 अगस्त तक करने का अल्टीमेटम दे दिया है। डॉक्टरों के हड़ताल से पंद्रह हजार लोगों को नहीं मिला इलाज। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में शनिवार को हड़ताल का पांचवा दिन था। पिछले चार दिन से जूनियर डॉक्टर हड़ताल में थे, लेकिन पांचवें दिन सीनियर डॉक्टर भी इसमें शामिल हो गए। ओपीडी और नियमित ऑपरेशन के सेवा लगातार पांचवें दिन भी मरीजों को नहीं मिल सकी। पाँच दिन पर गौर करें तो इस बीच करीब दस हजार लोगों को ओपीडी में परामर्श नहीं मिला है। साथ ही करीब 300 मरीजों का ऑपरेशन तक नहीं हुआ।
बता दें कि पाँचवें दिन भर्ती मरीज भी ऑपरेशन के लिए परेशान रहे। मरीजों ने बताया है कि सीनियर डॉक्टर एक बार आते हैं, कोई भी जूनियर डॉक्टर नहीं रहता। ऐसे में परेशानी बढ़ती जा रही है। हड़ताल टूटने की कोई आसार दिख नहीं रहे। रविवार और उसके बाद सोमवार को भी छुट्टी के कारण चिकित्सक नहीं रहेंगे। ऐसे में जान गंवानों से बेहतर है कि निजी अस्पतालों में जाकर इलाज करा लेंगे। मैया योजना में लापरवाही पर सात के वेतन पर रोक। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की मॉनिटरिंग में लापरवाही पाए जाने और लक्ष्य के अनुसार उपलब्धि हासिल नहीं होने पर उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने रांची की बाल विकास परियोजना पदाधिकारी समेत महिला पर्यवेक्षिका का वेतन रोक दिया है। सभी को शो काज किया गया है। साथ ही संतोषजनक स्पष्टीकरण पाए जाने तक सभी का वेतन भी स्थगित कर दिया गया। जानकारी के अनुसार Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत शहरी क्षेत्र में लाभुकों की संख्या के अनुरूप आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी संबंधित अंचल अधिकारी के पास जमा नहीं होने की शिकायत मिली थी। इसका सत्यापन कराया गया। वार्ड छत्तीस अरगोड़ा एवं नगरी अंचल के सत्यापन के क्रम में सेविका द्वारा एंट्री हुए आवेदन को अपने पास रखने, अर्हताधारी लाभुकों का सर्वेक्षण नहीं करने तथा महिला पर्यवेक्षिकाओं के क्षेत्र भ्रमण नहीं किए जाने का मामला संज्ञान में आया। इसके बाद यह कार्रवाई की गई है। निजी अस्पतालों में भी मरीजों का इलाज नहीं। कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में महिला डॉक्टर से दरिंदगी के खिलाफ Jharkhand समेत देश भर के डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी शनिवार को हड़ताल पर रहे। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के आह्वान पर सुबह छह बजे से शुरू हुए 24 घंटे की हड़ताल से स्वास्थ्य सेवाएँ पूरी तरह चरमरा गई। राज्य के सरकारी अस्पतालों के साथ साथ निजी अस्पतालों में भी इलाज ठप रहा। संकट में फंसे मरीज और परिजन अस्पतालों के चक्कर काटते रहे। हालाँकि आपातकाल सेवाएँ जारी थी, फिर भी मरीजों का काफ़ी परेशानी उठानी पड़ी है। पूरे राज्य में बत्तीस हज़ार से अधिक मरीजों को ओपीडी में इलाज नहीं मिल सका। आईएमए के अनुसार राज्य भर में सोलह हज़ार डॉक्टर और पाँच हज़ार मेडिकल छात्र हड़ताल पर रहे। वहीं दस हज़ार से अधिक paramedical, physiotherapist, AYUSH doctor, dental डॉक्टरों ने भी सहयोग दिया है। राज्य भर में कहीं से भी इमरजेंसी सेवा बाधित होने की सूचना नहीं मिली है। आरयू इंटर में दाखिले को 24 तक खुलेगा पोर्टल। रांची विश्वविद्यालय आरयू के अंगीभूत कॉलेजों में इंटरमीडिएट में दाखिले के लिए पोर्टल 24 अगस्त तक खोल दिया जाएगा। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के दो घंटे हंगामे के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने शनिवार को इसकी सूचना जारी कर दी है। परिषद के अनुसार पूर्व में 16 अगस्त तक नामांकन पोर्टल खोल देने पर सहमति बनी थी। कुलपति डॉक्टर अजीत सिन्हा ने भी आश्वासन दिया था, लेकिन 17 अगस्त तक इसे नहीं खोला गया तो छात्र भड़क गए और बीसी कॉन्फ्रेंस हॉल में घुसकर हंगामा किया। वहां के बाद छात्र नेता कुलपति सभागार में पहुँचे और धरने पर बैठ गए। हो हंगामा होता देख कुलपति डॉक्टर सिन्हा विद्यार्थियों के पास पहुँचे और नामांकन पोर्टल खोलने के लिए 30 अगस्त तक का समय मांगा, लेकिन छात्रों ने इनकार कर दिया। विद्यार्थियों के रुख को देखते हुए अंततः विश्वविद्यालय प्रशासन ने 24 अगस्त तक पोर्टल खोलने की बात कही है।
साबरमती एक्सप्रेस के 22 डिब्बे बेपटरी। वाराणसी से अहमदाबाद जा रही साबरमती एक्सप्रेस उन्नीस एक सौ अड़सठ शुक्रवार की रात दो बजकर सत्ताईस मिनट पर गोविंदपुर और भीमसेन स्टेशन के बीच बोल्डर से टकरा गई, जिससे इंजन सहित सभी 22 डिब्बे बेपटरी हो गए। धमाके के साथ ट्रेन लड़खड़ाई तो यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। कुछ यात्री ट्रेन से कूद गए। हादसे में साजिश की आशंका के मद्देनजर जांच कमेटी बनाई गई है। इस घटना में स्लीपर कोच के यात्री विदिशा के 23 वर्षीय शिवम मिश्र मामूली घायल हो गए हैं। महिलाओं की सुरक्षा के लिए हर मार्ग पर चलेंगे पिंक ऑटो। रांची शहर के हर मार्ग पर अब महिलाएं पिंक ऑटो चलती नजर आएंगी। इस संबंध में डीजीपी अनुराग गुप्ता ने यातायात पुलिस अधीक्षक को दिशा निर्देश दे दिए हैं। इसमें उन्होंने कहा है कि ये ऑटो महिला कॉलेज, शिक्षण संस्थान, अस्पताल समेत महिलाओं की ज़्यादा आवाजाही वाले मार्गों में खास तौर पर चलाए जाएं। उन्होंने यह भी निर्देश दिए हैं कि जिन इलाकों में महिलाओं का ज़्यादा आवागमन हो उन मार्गों में ही परमिट जारी करें। आदेश मिलते ही यातायात पुलिस ने परमिट जारी करने के लिए डीटीओ को पत्र भी भेज दिया है। बता दें कि अभी तक पिंक ऑटो अरगोड़ा इलाके में ही चलते हैं। जेएसएससी सीजीएल के छात्रों को पैदल मार्च से रोका। जेएसएससी सीजीएल के अभ्यर्थियों ने शनिवार को पैदल मार्च निकाला। मोराबादी के बापू वाटिका के सामने से मार्च शुरू हुआ। अभ्यर्थी पैदल मार्च करते हुए मुख्यमंत्री आवास तक जाने के लिए निकले थे। हालांकि कुछ कदम आगे बढ़ते ही अभ्यर्थियों को पुलिस बल ने रोक दिया। अभ्यर्थियों को विरोध करने के बाद भी उन्हें आगे नहीं जाने दिया गया। अभ्यर्थी ने काफ़ी देर तक इसी स्थान पर प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों ने मंत्री और जेएसएससी चेयरमैन से वार्ता की मांग की, लेकिन उनकी मांग पूरी नहीं हो पाई। अभ्यर्थियों ने कहा है कि पुलिस बल ने लाठीचार्ज करने की बात कही है। अभ्यर्थियों ने बताया है कि एसडीओ से मिलाने की बात पुलिस प्रशासन ने कही, लेकिन वे नहीं माने और बिना किसी से मिले शांति से लौट गए। अभ्यर्थियों ने कहा है कि जेएसएससी की परीक्षा पिछले 10 सालों से लटकी हुई है। जब परीक्षा हुई तो पेपर लीक हो गया। पेपर लीक होने के 8 महीने बाद भी अब तक कुछ नहीं हुआ है। राजधानी में आज भारी बारिश का येलो अलर्ट। कोल्हान के 3 जिलों के अलावा राज्य के दक्षिणी भाग के सभी 6 जिलों के लिए रविवार को बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं रांची समेत 9 जिलों में भी भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में अगले 4 दिनों के दौरान मानसून की सक्रियता बढ़ेगी और रुक रुक कर लगातार बारिश होगी। बांग्लादेश के दक्षिणी भाग और बंगाल के मध्य एक व्यापक निम्न दबाव का क्षेत्र बना है। इसे झारखंड के संताल परगना के सभी जिलों में कम बारिश होगी। शेष झारखंड में अच्छी और कहीं-कहीं भारी वर्षा होने की संभावना है।
रक्षाबंधन सोमवार को तीन शुभ योग बन रहे। रक्षाबंधन सोमवार को मनाया जाएगा। श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि में यह पर्व मनाया जाएगा। इस साल तीन शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन शोभन योग, स्वार सिद्धि योग और रवि योग का संयोग है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर प्रेम की प्रतीक राखी बांधकर उनकी लंबी आयु और सुख समृद्धि की कामना करेंगी। दिन भर पूर्णिमा तिथि पंचांग के अनुसार इस साल सावन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 19 अगस्त दिन सोमवार को सुबह तीन बजकर चार मिनट पर आरंभ हो रही है। यह 19 अगस्त की रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर समाप्त हो रहा है। वहीं 19 अगस्त को पूर्णिमा सुबह तीन बजकर चार मिनट से लेकर ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर और रक्षाबंधन का मुहूर्त दिन के डेढ़ बजे से लेकर रात नौ बजकर आठ मिनट तक। वहीं भद्रा का साया सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट से एक बजकर पच्चीस मिनट तक और पंचक रात सात बजे से अगले दिन पाँच बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। गढ़वा में स्वाइन फ्लू पीड़ित की मौत, अलर्ट जारी। गढ़वा के खरौंधी प्रखंड में स्वाइन फ्लू से पीड़ित व्यक्ति की शुक्रवार की देर रात मौत हो गई है। इसका इलाज वाराणसी से एक निजी अस्पताल में चल रहा था। वाराणसी में ही तय प्रोटोकॉल के तहत उसका दाह संस्कार कर दिया गया। इधर स्वाइन फ्लू के मरीज की मौत की सूचना मिलते ही स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया। विभाग की एक टीम शनिवार पीड़ित मरीज के घर पहुँची और सभी परिवारजनों की सदस्यों की स्वास्थ्य जाँच की, साथ ही कई के सैंपल भी लिए हैं। टीम में शामिल जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर संतोष कुमार के अनुसार स्वाइन फ्लू मरीज के संपर्क में आने वाले सभी पारिवारिक सदस्यों को आइसोलेट कर दिया गया है। उन्होंने बताया है कि इससे पहले मरीज के संपर्क में आए पारिवारिक सदस्यों समेत 24 लोगों के सैंपल शुक्रवार को लिए गए थे। जाँच रिपोर्ट आने तक सभी डॉक्टर की निगरानी में रखा गया है। सीएम हेमंत आज पाकुड़ से मैया सम्मान का करेंगे शुभारंभ। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren रविवार को गायबथान पंचायत के तिलका मांझी चौक पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगे और झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का शुभारंभ करेंगे। इस दौरान वे सोलह हजार नौ सौ सैंतीस लाभुकों के बीच करीब एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण भी करेंगे। इसमें मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत चार करोड़ नब्बे लाख रुपए का वितरण करेंगे। वे करीब बहत्तर करोड़ बानबे लाख रुपए की योजनाओं का शिलान्यास करेंगे और बत्तीस करोड़ अठासी लाख रुपए की योजनाओं का उद्घाटन भी करेंगे। धन्यवाद।